Hello everyone, this is Bushra Khan. Welcome to Samaa Podcast. Today we have Mr. Asim Siddiq, senior journalist from SAMAA TV with us. आपको बताते चले Gwadar में राजी मच्छी की आड़ में जो वाकया पेश आया है, आखिर उसके पीछे क्या वजूहात है ये जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सर आप?
जी वालेकुम सलाम। Thank you, I am good.
सबसे पहले तो मुझे ये बताएं राजी मच्छी है क्या?
Bushra, ये इस तरह से समझे आपके एक बलोच जिरगा है जहाँ पर सारे अमायदीन को, डिफरेंट इलाकों के लोगों को बुलाया जाता है और वहाँ पर बैठ के इश्यूज़ को डिस्कस किया जाता है। ये बलोचों के अंदर, बलोचिस्तान के अंदर भी है, अफ़गानिस्तान के अंदर भी है, केपी में इसको जिरगा बोला जाता है और ये इस तरह से एक टर्म है जिस तरह आप कहते हैं कि जिसके अंदर आप डिफरेंट अमायदीन को, डिफरेंट इलाकों के लोगों को बुलाते हैं और उनके इश्यूज़ को डिस्कस करते हैं।
राइट, बिल्कुल। तो जब हम बात करते हैं Mahrang Baloch की, आप ये बताएं कि Mahrang Baloch कौन है?
हम्म। अच्छा, Mahrang Baloch से आने से पहले मैं थोड़ा सा इसको क्लियर करूंगा कि ये राजी मची और हर जगह पे ये ट्रेंडिंग में क्यों आ रहा है और उसको डिस्कशन क्यों बनाया गया।
हम्म,
बेसिकली Mahrang Baloch जो इसको लीड कर रही हैं, उन्होंने कॉल दी राजी मची की, एक ग्रैंड जिरगे की, और वो कॉल दी उन्होंने Gwadar के अंदर। इससे पहले जब उन्होंने हुकूमत से मुज़ाकरात किए कि हम Gwadar जाना चाहते हैं, तो हुकूमत ने कहा कि आप तुरबत में कर लें, आप कहीं और कर लें। रीज़न क्या थी उसकी करने की? उसकी रीज़न ये थी कि Gwadar right now is hub of economy. वहाँ पर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स हो रहे हैं, वहाँ पर चाइनीज़ हैं, वहाँ पर दूसरे नेशनैलिटी के लोग हैं। तो जिस तरह अगर आप इवन इस्लामाबाद में चले जाएँ तो there are some red lines, you can't walk into those.
right.
वहाँ पे कौंसलेट्स हैं, वहाँ पे एम्बेसीज हैं, तो वो कहा जाता है कि आप यहाँ पर नहीं जा सकते।
हम्म
सिमिलरली Gwadar के अंदर भी इसी तरह से हमारे चाइनीज़ भाई हैं, फिर इसी तरह से बाकी नेशनलिटीज़ के लोग भी हैं जो वहाँ पे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम कर रहे हैं। वो प्रोजेक्ट्स जिसका पाकिस्तान को और सबसे पहले बलोचिस्तान को फ़ायदा होना है, फिर पाकिस्तान को होना है। So again I don't know कि ये ज़िद्दबाजी थी, ये अपने आप को मीडिया के ऊपर हाइप क्रिएट करना था, क्या था ये?
हम्म तो मुझे डिटेल में बताएं आखिर Mahrang Baloch हैं कौन, बैकग्राउंड क्या है, हिस्ट्री क्या है और तो और उनका एजेंडा क्या है?
हम्म। अच्छा, राइट now एक जवान शहीद हो गया, सोलह ज़ख्मी हो गए, बाकी हमारे बलोची भाई भी ज़ख्मी हुए, ठीक है।
हम्म,
जहाँ पर भी इंतशार होगा तो आपको एजेंडा उसकी नेगेटिविटी है, there is nothing positive about it. देखिए, आपको जब गवर्नमेंट कह रही है कि तुरबत में कर लें, तो आपको मान लेना चाहिए तुरबत में नहीं करना, कहीं और ऐसी जगह पे कर लें जहाँ पर हमारे बाकी के जो प्रोजेक्ट्स हैं वो हॉल्ट ना हो, हमारे जो गैर मुल्की लोग हैं वो उनसे डिस्टर्ब ना हो।
राइट।
बट एक ज़िद थी, एक नेगेटिविटी थी जिसका रिजल्ट आपके सामने आया। Mahrang Baloch के जो वालिद साहब हैं, वो पहले एक सरकारी मुलाजिम थे, आ, फिर उसके बाद उन्होंने बीएलए को ज्वाइन कर लिया।
हम्म
बीएलए एक दहशतगर्द तंजीम है, एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, और उसके अंदर वो काफ़ी देर तक रहे। फिर दो हज़ार ग्यारह में उनके वालिद की वहाँ पर एक कार्रवाई के दौरान डेथ हो गई।
ये वहाँ से वेनिमिटी आई हुई है उनके अंदर।
हम्म।
देखें, आज आप चले जाएं पंजाब में और वहाँ पर आप नारा लगाएं जाग पंजाबी जाग, आज आप चले जाएं सिंध में तो आप सिंधियों का नारा लगाएं।
राइट।
ये सब जहाँ जहाँ पर आप जाएंगे ना लोकेलिटीज़ के अंदर, ये नारे फेमस होंगे। वहाँ पर मैं या कोई भी बंदा आएगा तो people will gather up for this. अब वहाँ पर वो बलोचों को आगे कर रहे हैं, बलोचियों को नाम यूज़ कर रहे हैं, जबकि उसके पीछे एजेंडा क्या है, वो अपने वालिद की जो एक विरासत मिली है उनको, जो उन्होंने बी एल ए से जो ली है, वो उसका गुस्सा, उसकी वेनमिटी है जिसको आगे लेके जा रहे हैं।
बलोचिस्तान में आखिर किस किस्म की जंग है? क्या ये गुरिल्ला वारफेयर है? हम कह सकते हैं इसको ऐसा?
देखिए बुशरा, इसकी ना डिटेल जानने की ज़रूरत है। पहली बात तो ये कि ये किसी भी तरह की वॉर नहीं है, ये कुछ लोग हैं, लिटरली ये कुछ लोग हैं।
हम्म।
ये अगर बहुत बड़ी तादाद में होते हैं ना तो इस वक्त हम लोग यहाँ पर सुकून से बैठे पॉडकास्ट ना कर रहे होते। अब इस बात का अंदाज़ा लगा लें कि जब दो हज़ार दस से लेके पंद्रह तक पाकिस्तान के अंदर हालात ख़राब थे, जब गली कूचों में बम धमाके हो रहे थे, तो हर बंदे को पता था। तो ये तो कुछ भी नहीं है। अभी मसला क्या था कि वहाँ पर हमारी आर्म फोर्सेस कभी गई ही नहीं, उन पहाड़ों पर, उस जगह पर हम कभी गए ही नहीं। तो हमारी गैर मौजूदगी का फ़ायदा उठाया उन्होंने और वो आते हैं, कार्रवाई करते हैं और पहाड़ों में बैठ जाते हैं जाके। लेकिन now their days are counted.
हम्म।
हो क्या रहा है, मैं आपको पूरी डिटेल बताता हूँ। देखिए, बलूचिस्तान के अंदर बेसिकली दो तीन जो लॉबीज़ हैं वो एक्टिव हैं। मैं I hate to say this, मैं किसी मुल्क का नाम नहीं लूँगा, लेकिन उसमें हमारे हमसाया ममालिक और जो सुपर पावर्स हैं वो सब उसके अंदर इन्वॉल्व है। बलूचिस्तान की अहमियत क्यों है?
हम्म।
बलूचिस्तान की अगर आप जियोग्राफी देखें तो पाकिस्तान का बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। आपको यहाँ पर लैंड भी लग रहा है, आपको यहाँ पे सी भी लग रहा है, यहाँ पर दो मुल्कों के साथ आपका बॉर्डर भी है।
हम्म।
फिर ये एक बड़ा वास्ट एरिया है। यहाँ पर जब से Gwadar की डेवलपमेंट स्टार्ट हुई है तब से ये पीक आ गई है, तब से ये न्यूज़ का हिस्सा बनना शुरू हो गया।
तो मुझे ये बताइए कब तक चलेगी?
बहुत कम दिन है इसके रह गए, बहुत कम दिन रहेंगे। देखिए बिल्कुल हो जाएगी, उसकी रीज़न बताता हूँ आपको।
ये जंग ख़त्म हो जाएगी?
हमारी फोर्सेस कभी उन इलाकों में घुसी नहीं, अब हम वहाँ पे जा रहे हैं।
हम्म। ठीक।
अब प्रॉपर वहाँ पर एक लॉ एंड ऑर्डर डिप्लॉय हो रहा है। ये जो तकलीफ़ हो रही है ना ये डिफरेंट लोगों को, ये बेसिकली ये हो रही है जो वहाँ पर स्मगलिंग करते थे, जो नारकोटिक्स का काम करते थे, जो गैर कानूनी काम करते थे, ये उनकी मौत आ रही है। अब वहाँ पर प्रॉपर पिकेट्स बन रही है, चेक पोस्ट बन रही है, and day by day our forces are going there और वो क्लियर कर रही हैं एरियाज़ को। आप अगर आज कैमरा लेके चले जाएं क्वेटा में, तुरबत में, किसी भी बलूचिस्तान की सिटी के अंदर, लोगों से पूछे कि अब हालात कैसे हैं और पहले हालात कैसे थे, तो they will give you a big big difference.
हम्म। आप जिससे बता रहे हैं कि इस पूरे मैकेनिज्म में इम्प्रूवमेंट आ रही है, तो फिर असल इशू क्या है? ये पीछे से ट्रिगर कैसे हो रहा है?
ये समझने की ज़रूरत है बुशरा। बेसिकली इसी की एक एग्जांपल लेते हैं। ये जो राजी मची हुआ है ना, सेवेंटी टू आवर्स अर्लियर जो इंडियन अकाउंट्स थे, इंडियन न्यूज़ मीडिया आउटलेट्स थे, दे वर फोकसिंग पाकिस्तान के जी पाकिस्तान में कुछ बड़ा होने लगा।
हम्म।
तो ठीक है।
उनको टिप डाउन कर दिया गया था कि लुक, हम लोग ये हरकत करेंगे, इसके ऊपर बैकलैश आएगा और वो आपने कैश करना है। जिस तरह हम मीडिया के लोग हैं ना, तो हमें पता होता है कि लीजिए आज सुप्रीम कोर्ट में कुछ कोई पेशी है या आज किसी की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, तो we get ready for that, we prepare everything for that, so they were prepared for it. तो ये ज़्यादा मीडिया के ऊपर और स्पेशली जो एंटी स्टेट मीडिया है, जो हमारे एनिमीज़ हैं, अगर आप उनको देखें ना तो उनकी ज़्यादा तोपों का रुख इस तरफ होता है। बीइंग अ पाकिस्तानी, आप अगर हमारे बाकी लोगों को भी देखें, इवन the Balochis, उनको भी रियलिटी पता क्या है।
मुझे ये बताएं, राजी मच्छी के इवेंट के बाद अब महरंग बलोच का क्या फ्यूचर है और Gwadar का क्या फ्यूचर है?
हम्म।
मतलब इस पूरे सूरत हाल के बाद आइंदा क्या होगा?
देखिए, अभी जो करंट वहाँ पे सिचुएशन है बड़ी अनफॉर्चुनेट है कि एक फ़ौजी जवान शहीद हो गया, सोलह ज़ख्मी हो गए। ये कल की आइस की है। जो हमारे ज़राए बता रहे हैं उसमें यह है कि काफ़ी बड़ा तसादम था जिसमें काफ़ी जो वहाँ के लोकल्स थे वो भी जो है हिट हुए।
हम्म।
बट अगेन नेगेटिविटी है, नेगेटिविटी है और एक आगाज़ ही जिस चीज़ का नेगेटिविटी से होता है उसका एंड भी यहीं पे होता है। लेकिन फ्यूचर कुछ डिफरेंट है दोनों के। जहाँ तक महरंग बलोच का है तो उन्होंने तो डिक्लेयर कर दिया कि वो एंटी स्टेट है, उन्होंने तो डिक्लेयर कर दिया कि वो एंटी पाकिस्तान एजेंडा है उनका।
ठीक ठीक ठीक।
जहाँ तक Gwadar है तो Gwadar has to move on, क्योंकि पाकिस्तान के पास कोई और ऑप्शन नहीं है।
हम्म।
आपकी जितनी भी इन्वेस्टमेंट आई है पाकिस्तान के अंदर सी पैक की, वो सब Gwadar सेंटर्ड है।
Right.
Gwadar is treated as a pearl of that investment.
Hmm.
Mahrang Baloch या इनसे पहले कोई और जो करेक्टर्स थे ये आते रहेंगे। ये वो करेक्टर्स हैं जो एजेंसीज लॉन्च करती हैं, इनकी एक लाइफ लाइन होती है। जिस तरह हम डिजिटल मीडिया पे कहते हैं कि keyword last for only seventy two hours, इसी तरह से ये लोग भी इसी तरह से हैं। ये आएंगे, ये एक्टर्स हैं, ये अपना किरदार अदा करेंगे और ये चले जाएंगे।
ठीक।
इनको ना बलोचों का कुछ है, इनको ना पाकिस्तानियों का कुछ है। देखिए, ये हमारी मीडिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इस इशू को हाईलाइट करें और रियलिटी सामने लेके आएँ। अभी न्यूज़ के ऊपर आता है जी ये हो गया, but nobody is giving their opinions on it. मैं इस पॉडकास्ट के ऊपर ऑफर करता हूँ इन्हीं को, महरंग बलोच को कहता हूँ आप आए, बैठें, बताएं लोगों को क्या आपका नैरेटिव है। उनके पास कुछ भी नहीं होगा जी, मिसिंग पर्सन छोड़ दें जी, बलोच के मतलब क्या आप कहना क्या चाहते हैं? पंजाब के अंदर, केपी के अंदर, सिंध के अंदर आर्मी नहीं है, वहाँ पर एफसी नहीं है, वहाँ पर पुलिस नहीं है, तो बलूचिस्तान में भी है।
ठीक।
मैंने बताया ना कि ये प्रॉब्लम उनको अब आ रही है कि अब आर्मी सीधी हो गई है, अब लॉ इन्फोर्समेंट के जो लोग हैं उन्होंने ये फैसला कर लिया है कि बलूचिस्तान को हम ईजी गो एरिया नहीं बनाएंगे इनके लिए, they will establish law and order over there.
हम्म।
So इस तरह के करैक्टर्स आते रहेंगे।
ठीक।
Gwadar has to progress, Gwadar will, oh yes, oh yes, and it will.
Obviously it has to move on, it's the future. ठीक। Before we wrap up the conversation, मुझे ये बताएं, बीइंग अ जर्नलिस्ट आप ऑडियंस को क्या सजेस्ट करेंगे और एडवाइस करेंगे कि वो कौन सी न्यूज़ देखा करें और क्या पैरामीटर्स हो कि कौन सी न्यूज़ genuine और फेक है, कैसे पता चले?
Bushra, आजकल ना, आजकल जो सबसे बड़ी जंग है ना हमारी, वो है फेक न्यूज़ से फेक नैरेटिव से और ये जो फेक वीडियोस आ जाती हैं, अभी अगर आप जाएँ ना ट्विटर के ऊपर, जो कि पाकिस्तान में तो बैन है, लेकिन बीइंग अ मीडिया ऑर्गेनाइजेशन हमें देखना पड़ता है फॉर टू गेट न्यूज़, वहाँ पर सारी जो वीडियोस एंटी स्टेट आ रही होंगी ना, वो पुरानी वीडियोस होंगी किसी और वाक़े की उठा के, और वहाँ पे नैरेटिव लगा दिया होगा।
हम्म। राइट।
कल अनफॉर्चुनेट वाक़या हुआ है, पांच मजदूर दब के कुएं को खुदाई करते हुए, उनकी वीडियोस को भी इसी के साथ नैरेटिव में लगाया हुआ था, वही हैशटैग लगा के। तो ये सिचुएशन है, अवाम को रियलिटीज़ ऑन ग्राउंड समझनी पड़ेंगी। अवाम को देखिए, हुकूमत को हम जितना क्रिटिसाइज़ करते हैं शायद कोई भी नहीं करता, लेकिन ये ऐसे इश्यूज़ हैं जिनके ऊपर एक वारफेयर चल रहा है। जो आपने अक्सर सुना होगा हाइब्रिड वारफेयर, मैं इसको कहता हूँ मीडिया वारफेयर चल रहा है। आपकी एक नैरेटिव बिल्डिंग की जा रही है कि जैसे पता नहीं वहाँ पर आग लगी हुई है। आई बीन देयर, आप जाएँ वहाँ पर जाके आपको पता चलेगा कि क्या हो रहा है। आप अगर कैमरे को नीचे से शॉट दें तो आपको लगता है कि लाखों लोगों का समुंदर है। आप कैमरे को सामने रख के आपको लग पता चलता है। हमने जलसे कवर की है। तो ये जो सारा एक गली के अंदर बंदे इकट्ठे करके और इस तरह से फुटेज बना दी जाती है कि जैसे पता नहीं लाखों लोग आ गए वहाँ पे। They are basically trying to create panic और एक इमेज बनाया जा रहा है कि Gwadar में इन्वेस्टमेंट नहीं करनी, बलोचिस्तान नहीं सोचना। तो ये वो सारा कुछ है। बट मैंने आपको पहले बताया कि जब स्टेट सीधी हो जाती है तो बड़े बड़े सीधे हो जाते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका, आपने शेयर किया राजी मच्छी के इवेंट के पीछे जो वजूहात है, ये जो वाक़या पेश आया उससे Gwadar पर क्या इम्पैक्ट पड़ा और Mahrang Baloch की जो हिस्ट्री है, जो उनका एजेंडा था वो भी क्लियर हुआ। नाज़रीन आपके साथ फॉर मोर न्यूज़ देखते रहिए Samaa podcast. Till then bye bye.